भारत में गर्मियों की शुरुआत होते ही गर्मियों का पसंदीदा फल का सीजन शुरू हो जाता है। फलों का राजा माने जाने वाले आम को सभी लोग बहुत पसंद करते हैं। आम लगभग हर व्यक्ति को प्रिय होता है और इसे खाना अच्छा लगता है। आम खाने से व्यक्ति को बहुत सारे फायदे होते हैं। आम में antioxidants, protein, vitamin A, C और डी प्रचुर मात्रा में होती है, जो हमारे शरीर के लिए बेहद फ़ायदेमंद है। लेकिन आम खाने से पहले कुछ चीज़ों का ध्यान रखना बहुत ही ज़रूरी होता है, नहीं तो इससे आपको नुकसान भी हो सकता है। अगर आप इसे अधिक मात्रा में खा रहे हैं तो इसके नुकसान के बारे में जानना आपके लिए बहुत ही ज़रूरी है। कई बार ऐसा होता है कि स्वाद के चक्कर में लोग ज़्यादा आम खा जाते हैं, तो आपके लिए ये जानना बहुत ही ज़रूरी है कि आम खाने से क्या नुकसान हो सकते हैं और आम खाने के साथ क्या चीज़ें नहीं खाना चाहिए। हमेशा की तरह आपसे निवेदन है, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बगल में एक छोटी सी घंटी आएगी, उसे दबाकर ऑल पर क्लिक करें, जिससे हमारे सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। आम खाने के बहुत सारे फ़ायदे हैं, लेकिन इससे कुछ नुकसान भी हो सकता है, तो चलिए जानते हैं इसके नुकसान के बारे में। पहला, वज़न बढ़ाता है आम। आम में कैलोरी की क्षमता बहुत अधिक मात्रा में होती है, जो कि वैसे तो इंसान के शरीर के लिए ये हानिकारक नहीं है, लेकिन अगर इसका सेवन अधिक मात्रा में किया जाता है तो इससे वज़न बढ़ सकता है। इसलिए वज़न को मेंटेन करने के लिए आप आम का सेवन उचित मात्रा में ही करें। दस्त लगना। आम एक ऐसा फल है जिसमें अच्छी मात्रा में फाइबर होता है। अगर आप स्वाद के चक्कर में अधिक आम खा लेते हैं तो इससे आपको दस्त की समस्या हो सकती है, क्योंकि अधिक मात्रा में फाइबर दस्त की वजह बन सकता है। फुंसी और मुहासे की समस्या। आम एक गर्म फल है और अगर संतुलित मात्रा में आप आम का सेवन करते हैं तो इससे कोई नुकसान नहीं है, यानी रोज़ाना एक आम खाते हैं तो यह ठीक है, लेकिन अगर आप एक से अधिक आम खाते हैं तो इससे गर्मी बढ़ सकती है और गर्मी की वजह से चेहरे पर फोड़े, फुंसी और मुहासे निकल आते हैं। पचने में मुश्किल होता है। अगर आप अधिक मात्रा में कच्चे आम का सेवन करते हैं तो इससे पाचन क्रिया में परेशानी हो सकती है। फ्रेश और कच्चे आम की वजह से पाचन एंजाइम को परेशानी लगती है, जिससे पाचन संबंधी समस्या हो सकती है। ब्लड शुगर बढ़ाता है आम। आम के अंदर कुदरती मिठास होती है, यानी यह प्राकृतिक चीनी से भरपूर होता है। अगर आप आम को अधिक मात्रा में खाते हैं तो इससे ब्लड में शुगर लेवल बढ़ सकता है और अगर आप मधुमेह के रोगी हैं तो आपको आम कम मात्रा में खाना चाहिए। एलर्जी की शिकायत।
कई लोगों को अधिक आम खाने से एलर्जी हो जाती है। अगर आप अधिक आम खाते हैं तो इससे बचें और एक दिन में सिर्फ एक आम ही खाएं। तो चलिए जानते हैं आम खाने के साथ क्या चीज़ें नहीं खानी चाहिए। मिर्च का सेवन। आम के साथ किसी भी मिर्च का सेवन नहीं करना चाहिए। अगर आप आम के साथ मिर्च का सेवन करते हैं तो यह आपके शरीर के लिए बहुत ही घातक सिद्ध हो सकता है। यदि आप आम खाने के कुछ समय बाद मिर्च खाते हैं तो आपके पेट में रिएक्शन होने लगेगा, जिससे पेट में जलन और बहुत सी समस्या हो सकती है। इसलिए आम खाने के बाद मिर्च नहीं खाना चाहिए। दही का सेवन। आम खाने के लगभग दो से तीन घंटे के अंतराल में दही का सेवन नहीं करना चाहिए और दही से बनी कोई भी चीज़ें भूल कर भी ना खाएं, क्योंकि इसके रिएक्शन से आपको कई समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है और इससे आपको नुकसान भी हो सकता है। इसलिए आम के साथ दही का सेवन बिल्कुल भी ना करें। करेले का सेवन। आम खाने के लगभग दो तीन घंटे के अंतराल में करेले का सेवन नहीं करना चाहिए। आम मीठा होता है और करेला कड़वा होता है। ऐसे में दोनों चीज़ों को एक साथ खाने से रिएक्शन कर सकता है। आम और करेला एक साथ खाने से शरीर को कई समस्याओं का सामना करना पड़ सकता है। उल्टियाँ हो सकती हैं और इससे व्यक्ति बीमार हो सकता है। इसलिए आम के साथ करेले का सेवन ना करें। इसलिए आम को अधिक मात्रा में ना खाएं। आम में काफ़ी मात्रा में फाइबर होता है, क्योंकि इससे डायरिया होने की संभावना बढ़ जाती है और ब्लड शुगर लेवल बढ़ जाता है। आप आम का सेवन ज़रूर करें, लेकिन इसके नुकसान को ध्यान में रखकर उचित मात्रा में करें। और अगर हमारा वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ एक सेकंड मुझे देकर हमारे वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। हमारा वीडियो एंड तक देखने के लिए thank you.